हेलो दोस्तो मैं बिलाल आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल स्टाडी विद बिलाल सर में तो आज हम पढ़ने वाले दोस्तो क्लास 12 के हिस्ट्री के चेप्टर नंबर 15 यानि सविधान का निर्मार एक नए यूग की सुरूत और इस चेप्टर के दोस समय में हमारे चैनल दोबरा आपको एक अच्छी त्यारी करवाई जा रही है चौलिए आज के पहले प्रसन के और चलते हैं आज के महात्मा गांधी को ऐसा क्यूं लगता था कि हिंदूस्तानी राजश्री वासा होनी चाहिए महात्मा गांदी को ऐसा इसलिए लगता था दोस्तों कि हिंदुस्तानी राष्ट भासा होनी चाहिए क्योंकि हिंदुस्तानी भासा एक ऐसी भासा थी जो उस समय भारत में अधिकांस लोग दोरा बोली और समझी जाती थी चुकि हिंदुस्तानी राश्ट भासा के लिए महत्मा गांधी के पर्यास का एक फल था या हम कह सकते हैं कि राश्ट आंदोलन के मजबूत बनाने में भी इसी भासा का सबसे बड़ा योदान था इसलिए महात्मा गांधी को भी यही लगता था कि हिंदुस्तानी भासा कोई राष्ट भासा होनी चाहिए महात्मा गांधी का मानना था कि हमें एक ऐसी भासा बोलनी चाहिए जिसे लोग आसानी से समझ सकें हिंदुस्तानी, हिंदी और उर्दू के मेल से बनी भारती जन्ता के बहुत बड़े भाग की भासा थी और अधिकावंस लोग इसी भासा का परियोग करते थे समय के साथ साथ बहुत तरह के सुरोतों से ने ने सब्द भी और अर्थ भी इसमें समाते गए और विभी ने चेतरों में बड़ी संक्याम लोग इसे समझने लगे महात्मा गांधी को लगता था कि यह बहुत सांस्कृतिक भासा विवित समुदायों की संचार की आदर्श भासा बन सकती है तो यह वो कुछ कारण है जिसके वज़े से महात्मा गांधी ने हिंदुस्तानी को राष्ट भासा की रूप में जोर दिया और इसे राष्ट भासा की रूप में घोशित करने के लिए अपना सरवच चोगदान दिया तो चली दोस्तों नेस प्रसन पे चलते हैं प्रसन नमबर दो सवधान सभा ने भासा के विवाद को हल करने के लिए क्या रास्ता निकाला इसे पहले प्रसन में देखा कि कैसे महात्मा गांधी दोवारा हिंदुस्तानी भासा राष्ट भासा बनाने बजोर दिया गया और इसकी वज़ा भी हमने देखी तो दोस्तों चोकि हमें पता है कि भाते सवधान सभा सवधान सभा का जो निर्मार के एगदुस्में सर्वस समते से इसको बनाये गया था और इसमें सभी लोग भागेदारी थी और इस सव्धान सभा में हर एक पक्ष के लिए उतनी जाए चर्चा वी जितनी इस भासा को लेकर वी थी और इस डिबेट में यह तैक किया गया कि क्या हिंदी राश्च भासा होनी चाहिए या हिंदी की जगा कोई और राश्च भासा होनी चाहिए तो इसी विवाद को हल करने के लिए सविधान सभा में बहुत चरचा की गई तो चलिए देखते हैं कि क्या से रास्ता निकलते हैं सविधान सभा में भासा के मुद्धे पर कई मेंनों तक वाज विवाद हुआ और कई बार काफी तना तना भी यानि तना तनी भी पैदा हुई आरब में कॉंगरेस सद्व मात्मा गादी हिंदूसानी भासा और राश भासा बनाने पक्ष में थे और ये हिंदी तिधा उर्दू के मेल से बनी एक समरिद भासा थी जिसे भारत की जनसंख्या का एक बहुत बड़ा भाग बोलता और समझता था इसी बीच सन्युक प्रांद के कॉंगरेसी सद्व से आरबी धुलकर ने इस बात के लिए जोरदार आवाज उठाई थी कि हिंदी को सवधा निर्मार की भासा की रूमे परयुक किया जाए जब किसी ने ये कहा कि सभा के सभी सद्व से हिंदी नहीं समझते तो धुलकर ने पलड़ कर कहा इस सद्व में जो लोग भारत का सवधा नचने बैटे हैं और जिनें हिंदुस्तानी नहीं आती या हिंदुस्तानी नहीं जानते वह इस सभा की सद्वस्ता के पात्र नहीं है उन्हें सभा से चले जाना चाहिए 12 सेतंबर 1947 को राश्र भासा के प्रसंद पर दुलकर ने भासार ने एक बार फिर तुफान खड़ा कर दिया जब तक सभा की भासा समीती अपनी रिपोर्ट पेस कर चुकी थी और समीती नहीं सुझाओ दिया कि देवनागरी लिपी में लिकी हिंदी भारत की राज्र भासा होगी ना की राश्र भासा क्यों दोस्तो राश्ट्रि भासा को लेकर दक्षिर में तमिल राजों में काफी विवाद हुआ और वहां बहुत बड़ा अंदोलन भी उठा ऐसा लग रहा थे कि मानों भारत फिर में कई भागों में बढ़ जाएगा इसी कसोपस में होते हुए राश्ट्रि भासा के जगा हमने हिंदी को राज भासा गुरु में स्विकार किया और समीती ने ये भी फैसल लिया कि 15 साल तक सरकारे कामों में अंग्री जी का परियोग जारी रहेगा दोस्तो ये काफी important question है धार अगना इसे हम most important question की स्रेडिम रखते हैं ये प्रसन बार पर पूछा किया exam के board exam में यान class 12 के box exam में तो चलिए next प्रसन देखते हैं भारत का सवधान कब लाग हुआ तो भारत का सवधान दोस्तो लाग हुआ था a 26 जनवरी 1946 b 15 1947 c 26 जनवरी 1950 या d 15 1950 तो भारते सवधान हमारा जो लाग हुआ था 26 जनवरी 1950 को भारते सवधान लागु किया गया था 26 जनवरी 1950 को next भारत का सवधान कब सुत्रबद हुआ जहां यानि भारत का सवधान कब बन कर तयार हुआ तो भारत का सवधान दोस्तो बन कर तयार हुआ था दिसंबर जी हां दिसंबर से लेकर हम देखें तो 9 दिसंबर 1946 इसकी प्रतम बैठाग भी थी 1946 को और 26 नॉव्मबर उनने सो उनननाचास को हमारा सववधान बनकर तियार हुआ इसी तरह हम कहते हैं कि भारत इसससभधान को बनने में 2 साल 11 महिने और 18 दिन का समय लगा भारत का सववधान किसके दौरा बनाए गया तो भारत का सववधान मनाए गया दोस्तो सव्धान सभाद्वारा सव्धान निर्माड के दोरान सव्धान सभा में कुल 1170 होते हैं सब्धान निर्माड के दुरान विधान सभा की कुल 165 इंगला प्रसंदोस्तों क्या है कि सब्धान सभा के 82% सद से किसके थे तो सब्धान सब्धान यासी पर तिससा सदके थे वो थे कोंग्रेस के जिहां इसलिए सभान सभा को ये ये भी आइरॉप लगा जाता है किस सभान सभा कोंग्रेस्ट के सबातीकि इसम्हाइक क्रफिन भूफ वहांती जादा था चले प्रसा नमबर 9 सविधान सभा की कुल सदस संख्या कितनी थी तो सविधान सभा की कुल सदस संख्या 389 थी प्रसा नमबर 10 भारत में 1946 की अंतरिम सरकार के अध्यस को थे तो भारत में 1946 के अंतरिम सरकार के अध्यस से पंडि जोहारलाल नहरू प्रसार नमबर ग्यारा जोहर लाल नहरू के उद्देश प्रस्ताओं को महतुपुल प्रस्ताओं क्यों कहा जाता है तो पंडी जोहर लाल नहरू द्वारा प्रस्तुल के उद्देश प्रस्ताओं को महतुपुल प्रस्ताओं इसलिए कहा जाता है दोस्तों क्योंकि भारते सविधान के लिए इसने आर्दर्स जुटाए आर्दर्स यानि संप्रभुत्ता स्वतंत्ता और अखंटता की बात कहें तो इन्हें आर्दर्स माने आता है उद्देश प्रस्ताओं के अगर बात करें दोस्तों तो कब पेस किया गया था यह तो यह पेस किया गया था 13 दिसंबर जिहां 1946 को और हमारी सवधान सभा द्वारा इसे सर्व सम्मति से कब स्युकार किया गया 22 जनवरी 1947 को सरसम्मिती से उद्देश प्रस्ताओं को हमारी स्वधान समाने स्युकार कर लिया और उद्देश प्रस्ताओं किसको तरह पास किया था तो पास किया था पंडिजवालाल नहरू की दौरा तो इनी कोश्चों में से सारे कोश्चों आएं दोस्तो इस चेप्टर से इससे बाहर कोश्चों आने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है तो वीडियो को पूरा देखें मैं गरंटी लेता हूँ इस चेप्टर से इन मेरे द्वारे जो परसंद आप बनाए गए हैं उससे बाहर परसंद नहीं आने वाले हैं परसंद नमबर 12 सवधान सभा में प्रितक निर्वाचन का पक्ष तथा विपक्ष में एक एक तर्क बताई है यानि सवधान सभा में प्रितक निर्वाचन को लेकर पक्ष में क्या तर्क दिया गया और इसके विपक्ष में क्या तर्क दिया गया विपक्ष में अगर हम तर्क बताएं तो सरदार पटेल के अनुसार प्रिथक निर्वाचक मंडल का जो देश में रख्त पाथ तता भी भाजन के लिए उटताई धराया विए रखत पात और इसकी भाजन का सबसे बड़ा मुद्दा है और यहां से भी प्रसंद बन सकता कि प्रिथक निर्वाचन की शुरुआत कब होई तो प्रिथक निर्वाचन की शुरुआत जो भी थी वो भारत में कब हुई वो भी थी 1909 के अधिनियम में अलग निर्वाच चेटर की मांग की गई और बिटीस सरकार ने फूट डालो सासन को रिनितिक तहत मुसल्मानों के लिए अलंग निवाचन चेटर के इस्तमाल किया जिसमें सिर्फ मुसल्मान मुसल्मान को ओड़ दे सकते थे और 1909 के बाद 1919 के अधिनियम में इस प्रिथक निवाचन की संख् को बढ़ा कर मुसल्मानों के साथ इसाई सीख बहुत जैन आदिस अभी के लिए लागू कर दिया गया बाद में इसी के लिए 1932 में महात्मा गादी ने एरवदा जेल में आमरन अंसन किया चुकि जो भीम रहां बेटकर थे उन्होंने हिंदूों में दलितों के लिए प्रि होने के आमरन अंसन किया गया बात में समझायने बुजाने बाद जब भीम रहां बिटकर इस बिल को आपस लेने के लिए तायार हुए तो महात्मा गादी ने अपना अंचन को तोड़ा चलिए प्रसन नमबर 13 स्वतंतरता के समय भारत के सामने कई समय थी इन में किनी दो सम चिप्ट वरनन कीजिए अगर हम सतंतरता की बात करें और उसके समय भात की समय बात करें दोस्तों हमारे समने बहुत में रहां पॉर्ट हैं थी टी तंतरता दिवस पर अनंद और एक उमीद का वाता वरण था प्रंथु भारत के बहुत सारे मुसल्मान और पाकिस्तान में रहने वाले हिंदूं तदा सीखों के लिए पाकिस्तानुसिंड्न शैर था क्योंकि करॉल और सुर्णानतियों एक इससान से दूसरे सान तक लाया ले जाया जाया चूंकि जो विवाजन रेखा खिचे गई थी वो विवाजन रेखा बहुत ही ज़्यादा गलत थी क्योंकि एक पच्ची में तो दूसरा अब पूरब में था दूसरा था तो देशी रियास्तों के समस्या हमारे सामने सबसे बड़ी समस्या भी भी थी कि देशी रियास्तों क्योंकि हमारे सामने बिटी सरकार नहीं ये देशी रियास्तों के सामने प्रसंद रखा कि या तो आप भारत में सामिल हो जाए या तो पाकिस्तार में सामिल हो जाए या स्वतंद रह सकती है तो अधिकान देशी रियास्ते तो भारत में विलेक कर गई लेकिन अगर हम कुछ देशी रियास्तों की बात करें तो इन ये बहुत बड़ी समस्चा थी अगर ये समस्चा को सरदार बल्ला बैपटेल सही से नहीं निप्टाते तो भारत कई भागों में दोबारा से बढ़ जाता और हम जो एक अखंड और एक स्वतंद बात की कलपना देख रहे थे वो कभी पूरा नहीं हो पाता इसी देश अक्टूबर को लोग पुरूज दिवस यानि आप कह सकते हैं कि एक करोड़ दिवस या सदार पड़ल दिवस के रुप में हम बनाते हैं ठीक है तो चलिए दोस्तों अगला प्रसंद प्रसंद नमर 14 सवधान सभा ने केंद्र को किस प्रकार सक्तिसालि बनाया सवधान सभा सभा Gew kissy परन्तु राज औरás और नमर दोनों बना सकती हैं करन्टू तो निया तर केंद्र केंद्र को नेथिवस बनाए कर दोग उसन पर किसका अधिकार होता है केंद्र सरकार बहले ही वह वो और राजज में होए अनुछे पर गवर्णर की शिफारिस पर केंद्र सरकार राज सरकार के सबी अधिकार अपने हाथ में ले दूसरा राज कोशी संगवाद की भी एक जटिल विवस्था बनाई गई सीमा सुलक और कंपनी कर आदी से होने वाले सारी आए केंदर सरकार के पास रखी गई अगर प्रसंद यह भी बन जाए दोस्तों की केंदर सरकार को अधिक सक्तिसाली क्यों बनाए गया है तो केंदर सरकार को अधिक सक्तिसाली इसले बनाए गया है दोस्तों क्योंकि देश की एकता और अखंड़ता को बनाने रखने के लिए केंदर का सक्तिसाली जादा होना जरूरी है क्योंकि राज में तरह तरह के अलगावाद या हम कह सकते हैं कि विविन प्रकार के मद्वेद उत्पन होते रहते हैं जिसकी वज़े से केंदर को सक्तिसाली बनाए गया ताकि देश की एकता और अखंड़ता में सा बरकरार रहे और विग्ड़त ना हो सके हैं अगला प्रसन प्रसन अमर 15 भारते सवधान किस प्रकार केंद और राज सरकारों के अधिकारों को सुरचित करता है इस पस्ट कीजिए अगर हम बात करें तो भारते सवधान के किस प्रकार ये राज और सरकारों के अधिकारों को सुरचित करता है तो इसमें देखेंगे तो तीन सूचियां जो है दोस्तो केंद्र सूची राज सूची और समर्थी सूची क्योंकि हम एक संगवाद की सापना करते हैं जिसमें राज और केंद्र को बराबर बराबर सक्तियों बड़वारा कर दिया किया है दोनों एक दूसरे की सक्तियों पर शेप नहीं करते हैं इसके अलावा घर हम बात करें दोस्तों तो देखेंगे विभाजन एक सचाई बन चुकी थी जब दुरुबल केज सासन की विवस्ता पुरुदेश में उत्पन हुई थी तो इस वजह से हम देखेंगे कि सुरचित अधिकारों को पूरा करने के लिए अधिकारों को पूरा करने के सविधान दिर्माट से पहले के साल काफी उतल बुतल वाले थे इस कतन के समर्थन में उत्तर दीजिए ये दोस्तों से हम कह सकते कि ये मोस्ट इंपॉर्टन कोशन है इस चेप्टर का ऐसा परसंद जो इस बार आने की पूरी की पूरी संभावना है तो सविधान दिर्माट से पहले की साल काफी उतल पुतलबल रहे इसका कारण के सकते हैं eh पंदरागस 1947 में जब भारत आजाद होता है तो उस आजादी के साथ हमें भी एक और समस्या का सामना करना भी लोगों की आद में भी 1942 भारत सबसे व्यापक जना अंदोलन था इसके अलावा करें तो ससर संगर्ज द्वारा सवतंतरता पाने के लिए सुबाज चंदरबोज द्वारा किये के प्रयाज भी लोगों को भी याद थे 1946 के बसंत में बंबई तो अन्य सहरों में रॉल इंडेन रिवी के सिपाईों को विद्रो भी लोगों बराबर बार बार अंदोलन कर रहा था और लोगों की सहनबुती इन सिपाईों के साथ थी चालिस के दसक के अगर बात करें तो अन्तिम वर्सों में देश के विद्वागों में मजदूरों और किसानों के आंदोलन भी हो रहे थे तो ये कुछ चीजे थी दोस्तों हम कह सकते हैं इसलिए सब्धान दिर्मार के साल से पहले काफी उथल पुथल वाले साल थे और अगर इसमें अगर देखे तो हिंदू मुस्लिम एक था जना अन्दोलन का सबसे महत्पूर पहलू था इसके विपरित कॉंग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ही परमुक राजनेतिक दल धार्मिक सद्भामना और समाजिक तालमेल इस्थापित करने में सफल नहीं उपा रहे थे तो ये कुछ घटना थी जो हमें एक ऐसे राज जी को लेके जा रहे थी जो भी भाजन को अग्रसार हो रहा था तो दो जोस हो ये इस चेप्टर के सभी महत्वपूल प्रसंन उत्तर हैं इस चेप्टर से इस से ज्यादा प्रसन यानि इस से बाहर प्रसन रहनी हैं तो जोस्तो वीडियो को पुरा देखे हैं धन्यवाद और चैनल को सबस्क्राइब करतें बैल आईकर अम दोबारा ना भू आपायो दो एतनों आपायो है।